कभी किसी पक्षी को घोसले की नीव बनाते देखा है अठक परिश्रम करके तिनका तिनका बिटोर कर वो पक्षी अपना घोसला बनाता है अपनी संतान के लिए एक सुरक्षित घर बनाता है और फिर कहीं से तीवर आंधी आती है भारी वर्शा होती है और उसका घोसला तिनका तिनका करके बिखर जाता है फिर वो पक्षी क्या करता है वो रोता नहीं ना ही विलाप करता है वो बिना विलंब करें, फिर से अपना घोसला बनाना प्रारंब कर देता है, और सफलता पाता है, फिर हम क्यों छोटी छोटी असफलता से भैभीत होकर परिश्ट्रम करना छोड़ देते हैं। एक बात सदास्मरन रखिएगा, हर व्रिक्ष पुलहाडी की एक मार से नीचे नहीं गिरता, हर चटान घन के एक प्रहार से नहीं तूडती, सफलता पाने के लिए अनावरत परिश्ट्रम करना ही मात्र एक मार्ग है। तो क्या यह आप गानिया है। क्या इसलिए इसलिए आप मुझे मोर्पंक हो जाने के लिए के लिए कह रहे थे। उस्तर दीजिए। उस्तर दीजिए। उत्तर दीजिए। उत्तर दीजिए मादाग। उत्तर बहुत लंबा है कर्ण। और समय बहुत कम। रंतु अपने मित्र के प्रश्णों का उत्तर। मैं आवश्य तूंका। बट्स Penguins बहुत अपने के kinda आप है ए्पने मित्तर दीजिए। यदो एक जड़ाओं से जाएंगा बसान जदो एकला का पना बसा बसान इत में पना, जा दो आएंगाओं आमारो जाएंगा अबसा स्मारी का जाएंगा टीजाएंगा जाएंगा दाय दाय धर्मस्य, क्लानेर भवती फाहत, अभ्युत्थानम धर्मस्य, दादा मानं श्रिजाउन हम, दाय दाय धर्मस्य, क्लानेर भवती भारत, अभ्युत्थानम धर्मस्य, कुछ प्रशन ऐसे होते हैं मित्र, जिनके उत्तर सबके सामने नहीं दिया जाते, जो केवल आत्मा से आत्मा को मिलते हैं, अब समय धम गया है, पूछो, क्या प्रशन है तुम्हारे मन में? आप तो सार्थी हैं, अपने रथी का मन पढ़ लेते हैं, तो पढ़ लीजे, मैं पहले भी कह चुका हो मिलत, मुझे तुम्हारे मुक्ष से सुनना अच्छा लगता है, तो सुने, पताईए माता वैसा क्यों होता है, कि जो परिवर्तन की चाहा रखता है, उसे समाज का क्रोध क्यों से ना पड़ता है, परिवर्तन के कारण मनुष्य को अस्थिर होना पड़ता है, और यही अस्थरता मनुश्य को पीडा देती है मित्र इसी कारण समाज परिवर्तन के विरुद्ध खड़ा होता है परिवर्तन करने वालों को पीडा देता है ताकि वो परिवर्तन के मार्क से हट जाए तो क्या इस विरुद्ध के फल सरूप समाज को अधिकार है कि वो एक अबोद की हत्या करे क्या दोश था मेरे भाई शून का यही कि उसने वेद पाट किया उसके लिए उसके मुक्व में पिगला स्वन भर दिया के क्या कोई विद्ध शीखना दोश है मादव आप ही कहते हैं ना इस सबकी आत्मा एक है तदी ऐसा है मादव तो शरीर को जाती के बंदरों में क्यूं बांदा जाता है क्यूं गुरु द्रोन में मुझे जाती के नाम पर शिक्षा नहीं दी मैं केवल और केवल राज कुमारों को ही शिक्षा देता हूँ विश्व के इतने अतक अस्त्र होने के पस्चाद भी रंग धूमी में क्यूं मुझे प्रदर्शन करने से रोका गया तुम्में ग्वण्द की अनुमति ख़दा भी नी मिल सकते अर्जौन कुरुवंची है अर्जुन शत्री है अर्जौन राजकुमार है और तुम तुम तेवल एक सूथ पुत्र हो सूथ पुत्र क्यों हर बार मेरे कॉशल को सूत पुत्र कहकर दबा दिया जाता है ठेहरो मैं एक सूत पुत्र से विवा नहीं करूँ बताईए माधव क्यों होता है मेरे साथ ऐसा चुकि तुम विशेश थे कर चुकि भाग्ये ने तुम्हें परिवर्तन के युद्ध का युद्धा चुना और जो विशेश होते हैं उनकी परिक्षाए भी विशेश होती है जो अगनी बुझाने का प्रेत्न करते हैं उनके हाथ भी जलते हैं मेरे तपाया स्वर्ण को जाता है ताकि वो कुंदन बन सके ना कि ताम्र या लोखो मेरी द्रिष्टी से देखो मित्र आज तुमसे बड़ा पराक्रमी तुमसे बड़ा शूर वीर और कोई नहीं मेरी द्रिष्टी में अर्जुन भी नहीं मित्र परिवर्तन की चिंगारी जो तुमने संसार में लगाई है मित्र वो एक दिन सूर बनकर समस्त संसार को अलौकित करेगी संसार को आशा देगी परां तुम मेरे जीवन में आशा की केरण आप थे माधव आप मेरी प्रेणना थे फिर क्यों आने आई किया आपने मेरे साथ आप तो जानते थे ना कि मैं सूत पुत्र नहीं हूँ फिर क्यों क्यों सदा मेरे और अरजुन के द्वंद को रोका आपने और आज भी युद भूमी से दूर मुझे आप यहां ले आई क्यों धर्म के रस पर बैटकर आपने अधर्म का बान चलाया क्यों माधव यदि आपको मेरे प्रांड चाहिए थे तो सीधे कह देते माधव मैं प्रसंता से अपना शीश काटकर ठाली में आपको फेट कर देता क्यों ये छल किया आपने जब मैं रत्विहीन था तो क्यों मुझ पर प्रहार करवाया क्या ये धर्म स्थापना है क्या ये आपके अफ़तार का उदेश्य है बोलिए माधव आप उत्तर क्यों नहीं दे रहे हैं अर्जुन से बूर मैं आपका रती था आप मेरे सार्थी थे और आप ही कहते हैं ना कि सार्थी रती का मन पढ़ लेता है तो आज क्या हुआ आपको मेरे प्रश्न पता हैं फिर उसके उत्तर क्यों नहीं दे रहे हैं अब बोलिए सार्थी और रथी भिन कहां होते हैं राधे वो दोनों तो एक अंग होते हैं जब एक सार्थी अपने रथी के मन में उठने वाले प्रश्णों को समझ जाता है तो क्या रधी को अपने प्रश्णों का उत्तर अभी तक नहीं मिला मैं परुश्राम तुम्हें श्राब देता हूँ इस समय तुम्हें इंदिव्यास्तों की सबसे अधिक आवशक्ता होगी उस समय तुम इसके अनुसंधान की विदी दोल जाओगे ब्रमस्त्र का आवाहन भूलने पर भी तुम्हें भान नहीं हुआ मित्र कि ये सब क्या है और क्यों हुआ तुम्हें यहां खीच कर लाना मेरी विवश्टा थी मित्र ताकि परिवर्तन के इस शरीर पर श्रापों और पापों का बोज उतारा जा सके तुम्हारे रत का चक्का पहली बार नहीं फसा है कर स्मारण है पहली बार तुम्हारे रत का चक्का कहा फसा था कर दो ये स्थान स्मरण है मित्र, स्मरण है, कि हम किन परस्थितियों में पहली बार मिले थें। वर्तमान के कर्म भविश में फलदाई होते हैं अंगराज, कोई ऐसा कारे मत करना कि भविश पीड़ादाई हो। कर्म मनुष के मार्ग चुनने से निश्चित होता हैं अंगराज, प्रश्न ये करना चाहिए कि मार्ग कौन सा चुना जाए। क्योंकि लक्ष उत्तम होने पर भी यदि मार्ग अनुचित हो, तो लक्ष प्राप्ति असंभव है। स्मरण है मुझे। मैं प्रारब्द बदलना चाहता था मित्र, किन्तु दुर्भाग क्या। समय प्रबल है। तुम्हारे वचनों के कारण, श्रापों के कारण और पापों के कारण। इस वर्तमान स्थिती में आना ही पड़ा करण। वचन और श्राप, इन दोनों का भोच मैं समझता हूँ। परन तु पाप? मैंने कौन सा पाप किया माधव। परिवर्तन की चाहा रखना। क्या ये पाप है। अपने गुरु के विश्राम को भंग ना करना। क्या ये पाप है। अपने मित्र की सहायता करना। इसने सदेव मुझे सहारा दिया। क्या ये पाप है। मौन क्यूं है आप। बताईये। मौन यही मौन तुम्हारा पाप था मित्र। तुम्हारी चुप्पी तुम्हारा अपराध था। पांचाली के वस्र हरण पर। तुम्हारे शस्त्रों का मौन रहना अपराध था मित्र। तुम्हारा प्रतिशोत पूल हुआ। मत करो यह नर्थ। प्रतिशोत तो अभी आरब हुआ है मेर्थ। और अब इसके मधियों में तुम्हे भी नहीं आने दुगा। मनश्यों से भूल होती है। स्वभाविक है। पांड वो से भी होई। किन्तु वो मौन नहीं रहे। अधर्म के वृद्ध उन्होंने स्वर उठाया। और इसी कारण मुझे उनके पक्ष में जाना पड़ा मित्र। और तुम मौन रहे। इसलिए मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सका मित्र। संसार को दुष्ट आत्माओ के उपद्रब ने जितनी हानी नहीं पहुँचाई। उससे कही अधिक हानी महात्माओ के मौन ने पहुचाई है मित्र। अभि मन्यों के वद्ध पर तुम्हारा मौन पाप था मित्र। दुरियोधन के हर उठते स्वर पर। तुम्हारा दपता स्वर अन्याय था। स्वप्न केवल उच्ण और शुब होना महत्माओ नहीं होता मित्र। तो स्वप्न को पून करने का मार्ग भी शुब होना चाहिए। परिवर्थन की चाहं में तुम अधर्म का हाथ थाम बैठे मित्र। ये तुम्हारा अपराथ था अपनी प्रतिग्या पूर्ण करने के लिए तुम दुर्योधन को मित्रता का वचन दे बैठे मित्र ये तुम्हारा अपराथ था अमरित पाने की यात्रा तुमने विश्धर के कंधों पर बैठ करकी मित्र ये तुम्हारा अपराथ था समय बहुत कम मनुश्यों को संकेत देता है कि उनका चुना गया मार गनुचित है मैंने भी तुम्हें कई बार संकेत देने का प्रयास किया मित्र अफसर तुम्हें मिला था मित्र कई बार मिला था किन्तु अपने वचन के कारण तुम सत्य के मार्ग पर ना सके मित्र ये तुम्हारा अपराथ था अवश्य तुम ठाली में सजा कर मुझे अपना सर दे देते किन्तु उन से उन पापों का उन श्रापों का भार कम नहीं होता मित्र जिनको तुमने अपने कंधों पर लादा हुआ है हम सब अपने चैनों का उत्पाद होते हैं मित्र हमारे चैन ही हमारा प्रारब्ध निश्चित करते हैं और आज इस पल का निश्चय तुम्हारे चैन ने किया है और मुझे देखो मित्र मित्र के रूप में मैंने तुम्हारा चैन किया इस कारण इस पीड़ा का भागीदार मैं भी बन रहा हूँ मैं तुम्हें सदा शान्ती देना चाहता था मित्र तुम्हें इस चनम में हर पाप से मुक्त कर देना चाहता था मित्र इसलिए मैं तुम्हें यहां खीच कर लाया मुक्त हो जाओ मित्र मुक्त हो जाओ कारण मुक्त हो जाओ कारण आपने उचित का है कि हम सब अपने चैन का उत्पाद हैं मेरा ये घाओ भी मेरे चैन का परिणाम था उसे आपने ले लिया मादा परन्तो ये अवश्य है किसी और के हिस्से में पीडा गई होगी ये पीडा किसके हिस्से में गई होगी मादा उसे जो नहीं चाहता कि किसी और को पीडा सहनी पड़े पीडा को टाला नहीं जा सकता मित्र किन्तु बाटा अवश्य चा सकता है एक मित्र ही मित्र की पीडा बाटता है करक्या किमातर कि क्यों कि आपने है मुस्राज सभा को भूल गए भूल गए कि युद्ध मैं ही और इस युद्ध में चलने वाला अस्त्र और शस्त्र भी मैं हूँ विर्वा से लगने वाला खाव भी मैं ओ अर उनrolog गाव का उप्चार भी मैं इस युद्ध में विजय होने वाला मैं हूँ और मृत्यू का आलिंगन करने वाला भी मैं ही हूं मिंत्र युद्ध विजय होने वाला भी मैं है हम दोनों मित्र हैं इस लोग को छोड़ने से पूर मैं अपने पीड़ा अपने मित्र को नहीं दे सकता मादा मेरे जीवन रत को अंतिम लक्ष पर ले चलिए मैं प्रसन्न हुआ मित्र एक समय था कि मैंने तुम्हें अपना रथी चुना था और मैं सदा चाहता था कि तुम मुझे अपना सार्थी चुना अंतिम शणों में ही सही किन्तु आज तुमने मुझे अपना सार्थी चुना मित्र आओ मित्र तुम्हें तुम्हारे लक्ष पर ले चलता हूं सुर्यस्त होने से पूर्व तुम्हें वहां पहुचना है और विश्राम करना है मित्र अपने चयन की नियती स्विकार के अपने शायन की नियती श्विकार के करने को सज्य हो जाओ मित्र करने की श्याओ मित्र आओ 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 को पार्थ, अंजली का अस्त्र का प्रयोग का. कर दोकर प्रयोग का. अर्गोजे वस्यदी मही तत्रुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुट झाल लें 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 पार्ट संधान करो पार्थ माधर मेरे हाथ काप रहे हैं नहीं पार्थ तुम पाप नहीं कर रहे हैं उन्न कर रहे हो तुम्हें एक सदात्मा को उसके भार से मुक्त कर रहे हूँ ए मृत्यू तैयार जदी तु आने को प्रसन्बुका दुआर खुला है तेरा स्वागत प्रसन्बुका है मृत्यू तैयार जदी तु आने को प्रसन्बुका दुआर खुला है तेरा स्वागत वीर खड़ा द्वारे अभयागत दुआर खुला है तेरा स्वागत वीर खड़ा दुआर खुला है तेरा स्वागत वीर खुला है तेरा स्वागत